नमस्कार दोसो फिर से स्वागत आपका एक नए वीडियो के साथ दोसो इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Samsung M42 Mobile में आप यहाँ पे Screen Pinning कैसे लगा सकते हैं या फिर Window App को कैसे Lock कर सकते हैं तो यहाँ पे Screen Pinning लगाने के लिए या फिर हटाने के लिए यहाँ पे Other Security Settings क को alpしました की पूही जाती है क्लिक करेंगे स्क्रॉल कर जाएंगे तो Pin Window को alpしました को आप इसे lag लेंगे और इसको लिए पिर सब्सक्राइब क्लिक करेंगे यहाँ आप सब्सक्राइब है और अगर आपने when Captain Password चुछ भी नहीं नहीं set कर रखा है तो पहले वो set कर लेंगे तो यहां पे मैंने नहीं set कर रखा है तो इसलिए as option हा रहा है otherwise आपका direct वो pin लग जाता है ठीक है तो यहां पे आपको क्या करना है अब कोई भी एक application पहले आप open कर लेंगे जैसे मैं YouTube ऑपन कर लूँगी और इसके बाद back कर दूँगी और यहां पे आप YouTube को मेरे को pin करना है तो यहां पे मैं ऐसे task bar है मैं इस पे क्लिक करूँगी और यह जो YouTube का logo है उपर बना हुआ है यह जो circle सा इस पे आपको click करना है और pin this app पे click करना है और ok कर देंगे तो यहाँ पर मैंने इस application को pin कर दिया है और यहाँ पर अगर आप back जाने की कोशिश करते हैं तो back नहीं जा सकते और यहाँ पर आपके buttons जो हैं काम करना बंद कर देते हैं तो यहाँ पर आपको screen को unpin करने के लिए क्या करना है? Two finger का use करना है एक finger आप यहाँ taskbar पर रखेंगे एक back button पर रखेंगे दोनों को आपको इस step से एक साथ रखना है तो यह unpin हो गया है अगर आपने lock set कर रखा होता तो आप से lock मांगा जाता जो screen lock unlock करने के लिए आप use करते हैं वो वाला तो वो आपको लगा के इसको back कर देना है नॉर्मली तो आप देख सकते हैं यह आपका back ओना स्टार्ट हो गया है तो इस step से आप यहाँ पर screen को pinning कर सकते हैं और unpin कर सकते हैं तो I hope का इसी वीडियो आपको ज़रूर पसंदाया होगा चलिए मिलते हैं आपको एक next वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार